नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भारत को सबसे मजबूत दोस्त और सहयोगी बनाना चाहते हैं जो बाइडेन। अमेरिका में थिंक टैंक और भारतवंशी विशेषज्ञों का मानना है कि राष्ट्रपति निर्वाचित हुए जो बाइडेन भारत अमेरिका रिश्तों को मजबूत करना जारी रखेंगे। Centre for Strategic and International Studies think tank के रिक रोसो ने कहा, बाइडेन प्रशासन भारत के लिए मुख्यतः सकारात्मक रहेगा। उन्होंने कहा, मुझे उम्मीद है कि सहयोग के सबसे सकारात्मक क्षेत्रों को बरकरार रखा जाएगा, खासकर रक्षा क्षेत्र को। रोसो ने कहा कि दो प्रमुख मुद्दे हैं जो वास्तव में अमेरिका भारत संबंधों को परिभाषित कर सकते हैं। सरना समितियों ने केंद्र सरकार को दिया अल्टीमेटम, बिल पास करवाए वरना 6 दिसंबर को रेल रोड चक्का जाम। झारखंड की हेमंत सरकार आदिवासियों के लिए सरना धर्म कोड का प्रस्ताव पारित कराने के लिए आगामी 11 नवंबर 2020 विधानसभा का विशेष सत्र बुलाई है। बता दें, पिछले 20 साल में यह पहला मौका है जब विधानसभा का विशेष सत्र आहूत हुआ है। सत्र के दौरान सत्ता पक्ष विपक्ष की सहमति मिलने के बाद राज्य सरकार जनसंख्या के कॉलम में सरना धर्म कोड को सम्मिलित करने का प्रस्ताव केंद्र सरकार के पास भेजेगी। अगर केंद्र सरकार इस बिल को लेकर असहमति जताती है तो सरना समिति आगामी 6 दिसंबर 2020 को रेल रोड चक्का जाम करेंगे। इस बात की जानकारी केंद्रीय सरना समिति के सदस्यों ने दी। मध्याह्न भोजन के चावल और कुकिंग कास्ट की राशि के विवरण की रिपोर्ट मांगी। झारखंड राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकरण ने जिलों से अप्रैल से सितंबर तक के मध्याह्न भोजन के चावल और कुकिंग कास्ट की राशि के विवरण की रिपोर्ट मांगी है। बता दें, प्राधिकरण को यह जानकारी मिली है कि राज्य के कई जिलों में बच्चों को अब तक सितंबर माह के मध्याह्न भोजन के चावल और कुकिंग कास्ट के रुपए नहीं मिले हैं, जबकि स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग द्वारा इस संबंध में जिलों को आवश्यक दिशा निर्देश दिया गया था। हेमंत सरकार की विफलताओं पर भाजपा जारी करेगी श्वेत पत्र। हेमंत सरकार की नौ महीने की कथित विफलताओं पर भाजपा श्वेत पत्र जारी करेगी। प्रदेश भाजपा की कोर कमेटी की बैठक में यह फैसला लिया गया। यह जानकारी पूर्व मंत्री नीलकंठ सिंह मुंडा ने बैठक के बाद दी। बैठक में पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी, केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा, प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश आदि सम्मिलित थे। पहले दिन बिहार समेत अन्य राज्यों के लिए चली पचासी बसें। पहले दिन बिहार और उत्तर प्रदेश समेत अन्य राज्यों के लिए कुल पचासी बसें चली। जो बसें चली उसमें कुछ को छोड़कर ज़्यादातर बसों में 35 से 40 सवारियां ही मौजूद थे। बता दें, पहला दिन होने की वजह से सवारियां कम निकली है और इनके चलते तकरीबन 215 बसें अभी सड़कों पर नहीं लौटी है। बस संचालकों का मानना है कि धीरे धीरे बस परिवहन पटरी पर आ जाएगी और सभी बसें सड़क पर दौड़ने लगेंगी।
बाइक एंबुलेंस योजना को उपायुक्त ने नकारा। राज्य के सुदूर प्रखंडों में मरीजों को त्वरित इलाज सुनिश्चित कराने के लिए बाइक एंबुलेंस योजना शुरू होने से पहले ही दम तोड़ दी है। बता दें, पिछली सरकार ने इसकी घोषणा करते हुए इसके लिए बजट में राशि का भी प्रावधान किया था, लेकिन यह योजना शुरू नहीं हो सकी। कई जिलों के उपायुक्तों द्वारा इस योजना को नकारे जाने के कारण राज्य सरकार ने फिलहाल इसे ठंडे बस्ते में डाल दिया है। बता दें, वर्ष 2019-20 के बजट में इस योजना के लिए 30 करोड़ रुपए के प्रावधान किया गया था। नोटबंदी आज़ादी के बाद सबसे बड़ा घोटाला, रामेश्वर उरांव। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष व वित्त सह खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा कि नोटबंदी आज़ादी के बाद का सबसे बड़ा घोटाला है। समय आ गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस तबाही की जिम्मेदारी लें, जिसके कारण आम जनता ने लगातार दर्द सहा। नोटबंदी की जवाबदेही सुनिश्चित करने का और नोटबंदी घोटाले की जांच का समय आ गया है ताकि दोषी पकड़े जाएं। शिक्षकों को रोजाना समय पर पहुंचना होगा स्कूल। झारखंड स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा हाई स्कूल एवं प्लस टू स्कूल के शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मियों को निर्देश दिया है कि वह नियमित तौर पर अब स्कूलों में अपनी उपस्थिति दर्ज कराएंगे। अब तक रोस्टर वाइज शिक्षक स्कूलों में अपनी हाजिरी लगाते थे। कोरोना वायरस की वजह से उन्हें ड्यूटी को लेकर राहत दी गई थी, लेकिन रजिस्ट्रेशन और लंबित न्यायिक कार्य की वजह से स्कूलों में शिक्षकों को बुलाया जा रहा है। सहायक प्राध्यापकों ने किया भिक्षाटन। झारखंड सहायक प्राध्यापक अनुबंध संघ के बैनर तले विभिन्न विश्वविद्यालयों के सहायक प्राध्यापकों ने अपनी मांगों को लेकर सांकेतिक विरोध दर्ज कराते हुए रविवार को मोराबादी में भिक्षाटन किया। सबसे पहले सभी प्राध्यापकों ने मोराबादी स्थित गांधी प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। उसके बाद आसपास के दुकानों में घूम घूमकर भिक्षा मांगी।
उन्होंने
उन्होंने कहा कि नियमावली लागू नहीं होने पर हम लोगों ने सांकेतिक विरोध दर्ज कराया है। यदि मांग नहीं मानी गई तो छठ पर्व के बाद आंदोलन उग्र किया जाएगा। कृषि मंत्री ने चेन्नई जाकर लिया जगरनाथ महतो का हालचाल। झारखंड के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने रविवार को चेन्नई स्थित एमजीएम अस्पताल जाकर वहां इलाजरत सूबे के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो का हालचाल लिया। साथ ही एमजीएम के डॉक्टर अपार जिंदल से शिक्षा मंत्री की सेहत के बारे में जानकारी ली। इसके बाद उन्होंने अपना एक यूनिट खून शिक्षा मंत्री के लिए दान दिया। झारखंड में 203 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से 60, बोकारो 20, चतरा 2, देवघर 11, धनबाद 15, दुमका 2, पूर्वी सिंहभूम 13, गढ़वा 2, गिरिडीह 1, गुमला 6, हजारीबाग 24, जामताड़ा 5, खूंटी 3, कोडरमा 3, लातेहार 7, लोहरदगा 6, रामगढ़ 6, साहिबगंज 6, सरायकेला 4, सिमडेगा 1, पश्चिमी सिंहभूम 6 मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख चार हजार चार सौ बयालीस है, जबकि निन्यानवे हजार चौहत्तर लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ संतानवे की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या पचासी लाख तिरपन हजार आठ सौ चौंसठ है, जबकि उनासी लाख पंद्रह हजार छः सौ साठ लोग स्वस्थ हुए।
और एक लाख छब्बीस हज़ार छः सौ तिरपन की मृत्यु हो गई। भारत में छियालीस हज़ार छः सौ साठ नए केस मिले हैं, जबकि अड़तालीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में एक्टिव केस पाँच लाख नौ हज़ार सात सौ बारह है, वहीं झारखंड में एक्टिव केस चौवालीस सौ इकहत्तर हैं। रांची, पटना व टाटानगर से दानापुर जाने वालों के लिए खुशखबरी। दीपावली और छठ को देखते हुए दक्षिण पूर्व रेलवे ने स्पेशल ट्रेन से यात्रा करने वाले यात्रियों को काफ़ी राहत दी है। रांची पटना रांची पूजा स्पेशल ट्रेन और टाटानगर दानापुर टाटानगर स्पेशल ट्रेन अब 10 नवंबर से हर दिन चलेगी। बता दी इन दो स्पेशल ट्रेन के हर दिन चलने से त्योहारी सीजन में अपने घर जाने को परेशान यात्रियों के लिए यह राहत भरी खबर है। मिट्टी के दिए खरीद कर कुम्हारों की करे मदद कोडरमा प्रशासन। झारखंड में कोडरमा जिला प्रशासन ने एक शानदार पहल करते हुए अधिकारियों और कर्मचारियों से दीपावली के लिए मिट्टी के दिए खरीदने की सलाह दी है। इसके पीछे का मकसद यह है कि कोरोना लॉकडाउन से प्रभावित हुए कुम्हारों की इस त्यौहार के समय कुछ मदद की जा सके। प्रशासन ने सिर्फ सलाह ही नहीं दी, बल्कि खुद भी एक लाख रुपए के मिट्टी के दिए और मिट्टी से ही बने अन्य सामान खरीदे हैं। गुमला में पारा शिक्षक और उसके साथी की हत्या। गुमला जिला के घाघरा थाना के घोर नक्सल प्रभावित तेंदार पाकर कोना गाँव में पारा शिक्षक पंद्रह वर्षीय लालदेव असुर और बाकी टोली दीरगांव निवासी 28 वर्षीय राम सूरज खड़िया की लाठी से पीट पीट कर हत्या कर दी गई। इसका खुलासा रविवार को हुआ। जमशेदपुर में धान खरीद के लिए 15 नवंबर से पहले तय हो जाएँगे केंद्र। पूर्वी सिंहभूम जिले में इस बार धान खरीद के लिए व्यापक तैयारी की जा रही है ताकि हर हाल में पिछली बार से ज़्यादा खरीद हो सके। इसके लिए उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी सूरज कुमार ने जिला स्तरीय अनुश्रवण समिति ने निर्देश दिया कि 15 नवंबर से पहले विभाग निर्धारित मापदंडों के आधार पर धान अधिप्राप्ति केंद्रों का चयन कर ले। गौ रक्षा विभाग धनबाद में अभियान चलाएगा। सड़क पर आवारा विचरण करने वाले गौवंशी पशुओं को घरों में बांधकर रखने के लिए विश्व हिंदू परिषद गौ रक्षा विभाग गोवर्धन पूजा से पूरे जिले में अभियान चलाएगा। बता दें, इसके तहत गोपालकों को पर्चा के माध्यम से जागरूक किया जाएगा, उन्हें उनकी जिम्मेदारी का बोध कराया जाए। पलामू के प्रत्येक प्रखंड में एक गाँव बनेंगे मॉडल गाँव। उप विकास आयुक्त शेखर जमुआर ने प्रखंड समन्वयक के साथ रविवार को समीक्षात्मक बैठक की। बैठक में उप विकास आयुक्त ने ई ग्राम स्वराज पोर्टल, पंद्रहवें वित्त आयोग के क्रियान्वित योजना, पंचायत अवार्ड सहित अन्य विषयों की समीक्षा की। ई ग्राम स्वराज पोर्टल की समीक्षा के दौरान उप विकास आयुक्त ने सभी प्रखंड समन्वयक ई ग्राम स्वराज पोर्टल पर पंद्रहवें वित्त आयोग के तहत वर्ष 2020-21 में प्रविष्टि की कई योजनाओं की जानकारी ली।
महिला संग तीन बच्चों को जिंदा जलाने की जांच में CID team Giridih central jail पहुंची। हाई कोर्ट की सख्त टिप्पणी के बाद राजधनवार के पुरेख गांव में तीन बच्चों संग महिला को जिंदा जलाने की जांच सीआईडी ने तेज कर दी है। डीएसपी निहालुद्दीन के नेतृत्व में सीआईडी की तीन सदस्यीय टीम शनिवार को सेंट्रल जेल गिरिडीह पहुंची थी। टीम ने जेल में बंद इस कांड के सभी आधा दर्जन आरोपित से लंबी पूछताछ की है। दिल्ली महिला आयोग ने मुख्यमंत्री hemant Soren को सराहा। दिल्ली महिला आयोग ने झारखंड की बच्चियों के रेस्क्यू पर मुख्यमंत्री hemant Soren की सराहना की है। आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल ने कहा कि झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने दिल्ली में मानव तस्करी के रैकेट से रेस्क्यू कराई गई लड़कियों को वापस लाने की पहल की। मुख्यमंत्री कार्यालय ने दिल्ली महिला आयोग के अध्यक्ष से संपर्क किया। उन्होंने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के संज्ञान में ये बातें पहुंचाई, जिसके बाद अरविंद केजरीवाल ने अधिकारियों को पूर्ण रूप से सहयोग करने और जल्द प्रक्रिया शुरू करने के निर्देश दिए। कक्षा नौ से बारह के सिलेबस जारी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने शैक्षणिक सत्र 2020-21 के लिए कक्षा नौ से बारहवीं तक के संशोधित पाठ्यक्रम जारी कर दिए हैं। मुख्यमंत्री hemant Soren की स्वीकृति के बाद विभाग ने रविवार की देर शाम इसे जारी किया। इसमें लगभग 40 फीसद पाठ्यक्रम की कटौती की गई है। इन कक्षाओं की वार्षिक परीक्षा में अब 60 फीसदी पाठ्यक्रम से ही प्रश्न पूछे जाएंगे। यूपीएससी ने फिर लौटाया डीजीपी का पैनल। राज्य में प्रभारी डीजीपी के पद को नियमित करने के लिए राज्य सरकार के भेजे गए आईपीएस अधिकारी के पैनल को संघ लोक सेवा आयोग ने बिना किसी सुनवाई के वापस लौटा दिया है। बता दें, यह तीसरी बार है जब राज्य सरकार के प्रस्ताव को यूपीएससी ने लौटाया है। यही कारण है कि राज्य में नियमित डीजीपी का पदस्थापन नहीं हो सका है। आईपीएस अधिकारी एमवी राव राज्य के प्रभारी डीजीपी बने हुए हैं।
धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप फेसबुक पर अवश्य शेयर करें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें।